Doston Aaj K es नए video में underground house wiring में earthing kaise किया जाता है, इस video में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों अगर आप एक नए इलेक्ट्रीशियन हैं तो यह video आपके लिए नॉलेजेबल video है। Video को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। अगर आप बीच में स्किप कर देंगे तो आपको नॉलेज नहीं मिल पाएगा। तो मेरा नाम है सरवरे आलम, welcome back अपना यूट्यूब चैनल SA Electricals पे। तो चलिए दोस्तों देरी ना करते हुए इस video को हम कर लेते हैं शुरू। तो दोस्तों ये जो आप मकान देख रहे हो इसकी Wiring कंप्लीट हो चुकी है। केवल हमें ग्राउंड में हमें earthing करना है, यानी ज़मीन में हमें earthing करना है। तो किस तरह से करेंगे, और यहाँ पे गाइज आप देख पा रहे हो यहाँ पे हमें ग्राउंड में earthing करना है। तो तकरीबन हमें आठ फीट या नौ फीट मिट्टी निकालना है। तो देख सकते हैं इस तरह से हम मिट्टी निकाल लेंगे। ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों, इस तरह से मिट्टी निकल जाता है, ठीक है। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, फिर भी आसानी से मिट्टी निकल जाता है। तो दोस्तों house wiring में earthing कराना बहुत ही कंपलसरी यानी बहुत ही ज़रूरी है। Earthing अगर किया रहता है सही तरीके से, प्रॉपर तरीके से, तो जान की सेफ्टी बनी रहती है दोस्तों, कभी भी करंट नहीं लगेगा, ठीक है। अगर कहीं पे भी लीकेज वगैरह होगा तो वो बाईपास होके हमारा ग्राउंड में चला जाएगा। तो earthing कराना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। कभी भी अगर Wiring आप कर रहे हो कहीं पे भी तो आप पार्टी को रिकमेंड कीजिए कि आप house wiring में earthing आप करा लीजिए, ठीक है। Earthing बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो तकरीबन हमने आठ या नौ फीट हमने गड्ढा कर लिया है, देख पा रहे हो इस तरह से, ठीक है, प्रॉपर तरीके से हमने कर लिया है। और ये दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये हमारी earthing rod है, देख सकते हैं दो, दोस्तों ये तकरीबन हमारा दस फीट का है, ठीक है। और इस पे दोस्तों देख सकते हैं पन्नी ऊपर से लगा हुआ है, ठीक है। और ये जो दोस्तों हमारा है एल्युमिनियम का नहीं है, कॉपर का इस पे लेयर चढ़ाया गया है, देख सकते हैं, ठीक है। इसमें एल्युमिनियम का भी आता है और कॉपर का भी आता है, ठीक है। तो ये ऊपर जो लेयर देख रहे हैं ये लेयर कॉपर का है और दो बैग इसमें यानी पच्चीस पच्चीस किलो का केमिकल दिया हुआ है, earthing केमिकल, ठीक है दोस्तों। हमें नमक और कोयले की ज़रूरत नहीं है क्योंकि साथ में इसके केमिकल दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये बहुत ही परफेक्ट है। सबसे पहले तो जो पन्नी ऊपर इस पे लगा हुआ है रॉड पे हमें निकाल लेना है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिएगा यार। अगर आपके मन में किसी तरह का सवाल होगा, सुझाव होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड मैं video बनाता रहता हूँ। तो गाइज़ आप देख सकते हो कितना बड़ा है और पन्नी हमने निकाल लिया है, देख सकते हैं।
तो earthing rod आप देख पा रहे हैं तकरीबन हमारा 10 फीट का है, ठीक है दोस्तों। और इस पूरे घर का, ठीक है, हमारा जो earthing है, ठीक है, इसी में हमारा वायर आके कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि earthing हमें मजबूती करना है, ठीक है। मजबूत earthing रहेगा तो दोस्तों करंट लगने का चांस नहीं होगा, बाईपास हमारा जल्दी हो जाएगा अगर कहीं पे भी लीकेज हो रहा है। तो देख सकते हैं हमें थोड़ा पानी डाल ले रहे हैं जिससे कि हमारा जो नमी है बरकरार रहे, ठीक है। फ़िलहाल नमी तो है, फिर भी हम थोड़ा पानी डाल दिए हैं। उसके बाद इस रॉड को अच्छी तरीके से अंदर हम यहाँ पे डाल देंगे, देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो साथ में हमारा केमिकल मिला हुआ है दो बैग, इसको डालना है। अगर दोस्तों केमिकल नहीं रहता तो नमक और कोयला हम मिक्स करके डालते। फिलहाल हमारे पास केमिकल है, इस रॉड के साथ में हमारा केमिकल मिला हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से पूरे केमिकल को हमें डाल देना है। दोस्तों underground house wiring में MCB box की Wiring connection kaise karte hai उस पर मैंने video बनाया है, जिसमें MCB box में अलग-अलग रूम का अलग-अलग सर्किट का कनेक्शन, earthing का कनेक्शन कैसे करेंगे और इन्वर्टर का कनेक्शन कैसे करेंगे MCB box में, उस पर मैंने एक video बनाया है। इस video के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप लोग ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो देख सकते हैं गाइज, एक बैग जो हमारा केमिकल था हमने डाल दिया है। उसके बाद दूसरा बैग जो केमिकल है इसको भी हमें पूरा डालना है। देख सकते हैं रॉड के चारों तरफ हमें अच्छी तरीके से डाल देना है, ठीक है। ये टोटल हमारा 50 केजी का केमिकल है, ठीक है। और जो हमारा ये earthing rod है ये हमारा 10 फीट का है और जितना केमिकल दिया है वो परफेक्ट दिया है दोस्तों, देख पा रहे हैं। तो सारा केमिकल को डाल देना है इस तरह से, देख पा रहे हैं दोस्तों। अब जो हमारी earthing है कम्प्लीटली होने वाली है, थोड़ा बहुत अभी बाकी है। तो देख सकते हैं इस तरह से टोटल हमारा जो केमिकल है हमने डाल दिया है। दोस्तों underground house wiring में earthing kaise karte hai उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर दोस्तों video पसंद आया है तो यार प्लीज़ video को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब दोस्तों देख पा रहे हैं जो हमारा रॉड है ये बिल्कुल जाम हो चुका है, ये हिल नहीं रहा है, देख सकते हैं। अब उसके बाद दोस्तों हल्का सा हम पानी डाल देंगे। अगर आप पानी नहीं डालेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब उसके बाद दोस्तों हमें मिट्टी डाल के बराबर कर लेना है। देख पा रहे हैं underground house wiring में earthing kaise किया जाता है आप लोगों को मैंने कम्प्लीटली बतला दिया है, देख पा रहे हैं इस तरह से, ठीक है। ये जो हमारा earthing rod है ज़मीन से हमने एक फीट ऊपर रखा है, देख पा रहे हैं, ठीक है। earthing जो हमारी हो चुकी है। अब दोस्तों इसमें देख सकते हैं एक वायर हमने बांध दिया है, यानी जोड़ दिया है, ठीक है। डीबी से हमारी मेन डीबी से वायर आया हुआ है। अगर दोस्तों आपके पास लग है तो लग लगा के नट बोल्ट के सहारे आप इसे कस सकते हैं, ठीक है। फिलहाल अभी हमारे पास नहीं है तो हमने वायर ही जोड़ दिया है। तो आज की video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ।